रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन के आमंत्रण पर पीएम मोदी सोमवार को रूस के सोची शहर के दौरे पर गए थे। वहां उनकी पुतिन के साथ एक अनौपचारिक शिखर वार्ता हुई। इस दौरान पीएम मोदी ने पुतिन को अटल बिहारी वाजपेयी से उनकी मुलाकात की याद दिलाई। काला सागर के तट पर बसे शहर सोची में पीएम मोदी ने पुतिन से कहा, साल 2000 में पदभार संभालने के बाद से आपका भारत के साथ अटूट रिश्ता रहा है। पहली बार रूस के राष्ट्रपति बनने के बाद आप भारत आए थे। उस समय अटल बिहारी वाजपेयी प्रधानमंत्री थे। उस दौरान आपने भारत को एक जीवंत लोकतंत्र बताया था। इसको लेकर भारत के लोग आज भी आपको याद करते हैं। मोदी ने पुतिन के साथ बातचीत में पूर्व पीएम अटल बिहारी वाजपेयी का 7 बार जिक्र किया। मोदी ने काला सागर में बोटिंग की और कुल मिलाकर 7 घंटे पुतिन के साथ रहे। प्रधानमंत्री narendra modi सोमवार सुबह अपने अनौपचारिक दौरे पर रूस के सोची पहुंचे थे और वहां के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन से मुलाकात की। पुतिन ने मोदी की गर्मजोशी से स्वागत किया। इसके बाद दोनों नेताओं ने नौका विहार भी किया। पीएम मोदी ने पुतिन को राष्ट्रपति चुने जाने की बधाई भी दी। उन्होंने कहा, मुझे फोन पर बधाई देने का अवसर मिला था, लेकिन आज मिलकर बधाई देने का सौभाग्य मिला। भारत के सवा सौ करोड़ देशवासियों की ओर से भी आपको बहुत बहुत बधाई। साल 2000 में पदभार संभालने के बाद से आपका भारत के साथ अटूट रिश्ता रहा है। पीएम मोदी ने कहा कि भारत और रूस बहुत पुराने दोस्त हैं, इनका रिश्ता अटूट है। पीएम मोदी ने कहा, राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन मेरे बेहद करीबी दोस्त भी हैं। सोची में अनौपचारिक मुलाकात के लिए आमंत्रित करने के लिए राष्ट्रपति पुतिन का शुक्रिया। उन्होंने कहा कि भारत को शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन एससीओ की स्थायी सदस्यता दिलाने में रूस ने अहम भूमिका दिलाई। हम international north south transport corridor INSTC और ब्रिक्स ब्रिक्स के लिए मिलकर काम कर रहे हैं।